तो आज हम पहुंच गए हैं दुनिया की सबसे उंची सीव परतिमा विश्वास अवरुपम में इसकी उंचाई है 399 फिट और सबसे पहले हम अंदर एंट्री करते हैं तो इसके लिए हमको लेनी पड़ेगी यहां से टिकट और टिकट की प्राइस है टोटल 400 रुपे 200 रुपे तो आप यदि अभी जैसे नेचे से देख रहे हैं इसके लिए और 200 रुपे यदि आपको मूर्ति के अंदर से होकर उपर तक दर्सन करने हैं इसके लिए आपको 200 रुपे के अलग टिकट लेनी पड़ेगी और इस टाइप का आपको एक हाथ पर बांधने के लिए बेंड दिया जाएगा जिसको आपको बांधना जरूरी है इसके बांधे बिना आपको अंदर एंटरी नहीं मिलेगी तो अभी हम ये जो रस्ता बनाया हुआ है इससे आगे की तरफ जा रहे हैं और ये अभी बेक साइड आपको मूर्ति का दिख रहा है तीन सो उनेतर फिट की हाइट है इस मूर्ति की और अभी हम इसके एक साइड में पहुँच गए हैं और यदि आप सामने की साइड में देख रहे हैं तो छोटी सी आपको एक और मूर्ति दिखाई दे रही है ये इसी मूर्ति का एक छोटा रूप त्यार करके नीचे रखा हुआ है और ये देखे मैं तोड़ा आपको जूम करके दिखा देता हूँ पेर देखे कितना बड़ा विसाल का ये पेर है और ये जो छोटी मूर्ति है इसको पहले आपको मैं पास में ले जाके दिखाता हूँ तो जो में मूर्ति हम उपर देखने जा रहे हैं उसका एक छोटा रूप यहां पर आपको सामने देखने को मिलेगा और यहां पर मुझे सबसे अच्छी चीज लगी कि इतनी यहां पर हर्याली है बहुत सारे तरे तरे के पेड़ पोदे यहां पर लगाए वे हैं इकाउन बीगा जमीन की जो पाड़ी है उस पर यह पूरी मूर्ति बनी हुई है और दोस्तों आपको जानकर हेरानी होगी इस मूर्ति को बनने में 10 साल का समय लग गया यह जो आप देख रहे हैं इसमें 10 साल का समय लग गया और यह आप सामने जो मूर्ति के नीचे गेट देख रहे हैं यहीं से आपकी एंट्री होती है और सबसे अच्छी बात है कि आपको जूते, चपल और यहां तक की सोक्स भी बहार उतार कर ही अंदर जाना होता है। अंदर जाने के लिए देखे बिलकुल 5 स्टार लक्चरी यहां पर ओपिस टाइप का पूरा नीचे बना वा है और यहां पर लिफ्ट लगी वी है जो आपको सीधा उपर ले कर जाती है मूर्ती के अंदर दर्शन करने के लिए दस लोग यहां पर एक साथ बेटकर मूर्ती के उपर तक दर्शन करने के लिए जा सकते हैं अब हम लिफ्ट में चड़कर उपर की साइड में आ चुके हैं और यह मूर्ती के जो कान का कुंडल है उसके नीचे हम अभी खड़े हैं और यह हाइट है अभी लगबग 280 फिट की और इसके साथ ही यहां पर नाग भी बनाया यह तो नाग का कुंडल है और इसके साइड में आप देखेंगे तो यहां पर नाग बनाया हुआ है इस मूर्ती को बनाने में 3000 टन इस्टील और लोहा लगा इसके अलावा मूर्ती के अंदर 4 लिफ्ट और 3 सीडियां इसके अंदर इस्तमाल की गई है जो आपको उपर के सा बनाया हुआ है काज का बिरिज बनाया हुआ है और यहां पर आप एक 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 करके सभी लोग जाते हैं इसको देखने में थोड़ा एक रोमांच कारी अन्बो होता है और बहुत लोग यहां पर जाते हैं तो डर भी जाते हैं क्योंकि सीधा नीचे दिखता है और 280 फीट से यदि हवा चल जाए तो भी कोई फरक पढ़ने वाला नहीं है यहां पर देखिए यह बहुत ही शांदार एक तिर्सुल बनाये हुआ है इसी काज के रस्ते से यदि आप आगे जाएंगे तो तिर्सुल बनाये हुआ है और बहुत लंबे चोड़ एरिया में देखिए पेड़ पोदे लगाए हुए है और यहां पर नीचे रोडे बने हुए हालांकि टिगट 400 रुपे का है लेकिन जितनी ये लोग सर्विसेस दे रहे हैं मदन जी पालिवाल ने इस मूर्ती का निर्मान कराया है वो देखके लगता है कि टिगट की जो प्राइस है वो बिलकुल वर्थीट है क्योंकि बहुत अच्ची यहां पर सीक्रोटी का सिस्टम किया गया है इतनी उंचाई पर बच्चे भी जाते हैं माईलाएं भी जाती है तो सब के लिए proper security का system किया गया है उपर भी staff पूरा लगाया वाई security के लिए और जब entry होती है तो भी वहाँ पर पूरा security का system किया गया है यहां से आप देख रहे हैं यह मूर्ती के सामने नंदी बनाए वे हैं नंदी मराज यहां पर इस्ताफित किये वे हैं और इसके ठीक सामने यह मूर्ती इस्ताफित है और यदि हम कुछ numbers की बात करें तो यह जो नंदी मराज है इनकी सम जो height है लंबई है वो है 37 feet और मूर्ती के यदि आप चेरे और जटा की बात करें तो वो है बेतर feet आंख है 18 feet, सिना है बेतर feet का पेट है 60 feet, हाथ 40 feet, आसन, मुद्रा जो है वो है 75 feet की पंजा है 65, तिर्सुल है 191 feet का कुंडल 9 feet, नाग जो बनाएवा है वो है 31 feet का और यहाँ पर भगवान सिव को द्यान और अलड मुद्रा में दिखाया गया है इस मूर्थी को बनाने में 10 साल और 300 करोड रुपे की लागत है बहार आपको बहुत सांदार पार्किंग मिल जाता है जहाँ पर आप अपने वाहन खड़े कर सकते हैं यदि आपके साथ में कोई बेग वगरा भी है, सामान है उसको रखने के लिए भी यहाँ पर अच्छे से अनंदर इस्टोर बनाया हुआ है 300 करोड रुपे की लागत से बने इस मूर्थी के लिए मदंजी पालिवाल को देशी ट्रेवलिंग और आप सभी दर्सकों की तरफ से एक धन्यवाद तो बनता है हर हर मादेव दोस्तों